साथियों, जिस घड़ी का आपको इंतजार था वो घड़ी आ चुकी है। RRB NTPC 2024 की जो वैकेंसी का ऑफिशियल नोटिफिकेशन आउट हो गया है, क्या पूरा डिटेल मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ। बहुत ध्यान से देखिएगा वीडियो को, और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना। इस वीडियो के अंत में आपको ये पता चल जाएगा कि एनटीपीसी में आपको किस तरीके से पहले पड़ाव से लेके अंतिम पड़ाव तक आपको पहुंचना है। चलिए तो स्टार्ट करते हैं, देर न करते हुए। क्या ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि ऑफिशियल नोटिफिकेशन में जो पोस्ट की बात करी गई है, यहाँ पर आप देख पाएंगे मेरे साथी, जो जिक्र हुआ है वो हुआ है ग्यारह हजार, ग्यारह हजार आपका ग्यारह हजार पांच सौ अट्ठावन, ठीक है। फॉर्म कब से शुरू होंगे पूरा मैं आपको बताने वाला हूं, क्या क्राइटेरिया है। अब ग्यारह हजार एनटीपीसी में आप सब जानते हैं आपकी दो तरह की पोस्ट होती है, एक तो होती है ग्रेजुएशन, एक होती है अंडर ग्रेजुएट, जो ट्वेल्थ पास करके एनटीपीसी में जाना चाहते हैं। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको दिखाना चाहूंगा ऑफिशियल नोटिफिकेशन, ठीक है। देखिए यहाँ पर ये हमारा नोटिफिकेशन है जो कि रेलवे की तरफ से जारी हुआ है, ठीक है। यहाँ पर देखिएगा लिखा हुआ है government of India ministry of railway, ठीक। इस एनटीपीसी की वैकेंसी में दो तरीके से, अक्सर कर आप देखते होंगे कि पहले क्या होता था, एक ही फॉर्म भर सकते थे आप, है ना। यहां पर इस बार आप दो फॉर्म भर पाएंगे। वो कौन कौन सा, एक आपका अंडर ग्रेजुएट और एक आपको अलग अलग अप्लाई करना होगा। और यहाँ पर डेट भी देखो अलग अलग दे रखा होगा, दे, दे, दिया गया है। जैसे कहा गया है कि recruitment of non technical popular category NTPC graduate and under graduate, यानी जो ट्वेल्थ पास करके। आगे कहा है important date of the central number, ये नंबर दे रखा है। ग्रेजुएट पोस्ट, यानी जो ग्रेजुएशन कंप्लीट कर चुके हैं उनके लिए जो फॉर्म कहा है ओपनिंग डेट ऑफ एप्लीकेशन, यानी फॉर्म भरने की डेट क्या है, चौदह सितंबर 2024 से फॉर्म भरना स्टार्ट हो जाएगा। बहुत ध्यान से सुन लेना, चौदह तारीख से आपके फॉर्म भरना शुरू हो रहे हैं, ठीक है। और closing date of submission application तेरह अक्टूबर 2024, ये करीब एक महीने तक आपका फॉर्म चलेगा, ठीक है। लास्ट डेट का इंतजार मत करना, जैसे ही फॉर्म स्टार्ट हो जाए चौदह तारीख के बाद आप जल्दी से आप फॉर्म को भरना स्टार्ट कर देना, ठीक है। अब बात आती है सर फॉर्म भरेंगे, लेकिन जो ग्रेजुएशन वाली पोस्ट हैं वो देखिए यहाँ पर दिया गया है नीचे नेम ऑफ the post, यहाँ पर देख पाएंगे बहुत सुंदर शानदार तरीके से यहाँ पर दिया गया है name of post, pay level क्या स्केल रहेगा सेवेंथ पे सीपीसी के अनुसार, इनिशियल पे कितना रहेगा, मेडिकल स्टैंडर्ड कौन सा मिलेगा, ठीक है, एज कितना कब से कब तक मांगा गया है, इस बात का ध्यान रखना। देखो एज जो काउंट होगी आपकी वो एक जनवरी 2025 से काउंट होगी, है ना। अब यहाँ पर बात करें टोटल वैकेंसी, है ना, पोस्ट वाइज, तो यहाँ पर सबसे पहले देखिए chief commission commercial cum ticket supervisor, ठीक है। पे स्केल की बात करें तो छः सिक्स, और इनिशियल पे आप देख पा रहे होंगे, इनिशियल पे आपको मिलेगा पैंतीस हज़ार चार सौ। मेडिकल स्टैंडर्ड आपका बी टू है और एज आपका एक जनवरी 2025 तक काउंट होगा, 18 से 36 तक आपका एज का क्राइटेरिया दिया गया है, ठीक है। वैकेंसी की बात करें तो सत्रह सौ छत्तीस है। इसी प्रकार आप देखेंगे स्टेशन मास्टर सिक्स सीपीसी है सेवेंथ पे, और इनिशियल पैंतीस हज़ार चार सौ है, मेडिकल स्टैंडर्ड ए टू का है। बात करें एज, यहाँ पर भी देखो एज सबके लिए अठारह सौ छत्तीस है, अठारह सौ छत्तीस है, ठीक है। बात करें कि सर वैकेंसी कितनी है तो आप देख लीजिए ध्यान से, ये सबसे ज़्यादा फेवरेट पोस्ट होती है रेलवे की। अगर आप सपना साकार करना चाहते हैं तो मेरे साथ ही बहुत ध्यान से चीज़ों को समझना। स्टेशन मास्टर बनना चाहते हैं, सपना है तो मेरे साथियों उठा लीजिए कलम, अब रुकना नहीं है, है ना, आगे बढ़ना है। तो यहाँ पर स्टेशन मास्टर की देखेंगे तो स्टेशन मास्टर की जो पोस्ट है यहाँ पर आपको मात्र नौ सौ चौरानवे, लेकिन आपको मात्र, क्योंकि अपना इंडिया में बहुत सारे कैंडिडेट हैं, बहुत सारे शेर हैं, ठीक है, जो तैयारी कर रहे हैं, और तो पोस्ट आपकी निश्चित रहिएगा कि ये जो वैकेंसी है आने वाले समय में, क्योंकि किसी भी पोस्ट की बात करें अब तक जितनी भी वैकेंसी आई है, टेक्नीशियन की हो या एलपी की हो, जैसे वैकेंसी बढ़ी है तो यहाँ पर भी आपकी वैकेंसी हंड्रेड वन परसेंट मेरे साथियों बढ़ेगी एनटीपीसी में भी, है ना। फिलहाल जो नोटिफिकेशन दिया गया है वो आपका दिया है जिस जिसके अंतर्गत मैं पोस्ट बता रहा हूँ कि स्टेशन मास्टर में मात्र आपकी दे रखी है नौ सौ चौरानवे, और अपने को क्या चाहिए, रोना नहीं है, हंसते हुए चीज़ों को समझना है और आगे बढ़ना है। अभी फिलहाल के लिए आप देख पाएंगे, फिलहाल के नोटिफिकेशन में आपसे कहा है स्टेशन मास्टर के लिए नौ सौ चौरानवे है और हमको एक चाहिए, ऐसा समझ लीजिएगा, है ना। फिर बात करें गुड्स ट्रेन मैनेजर की बात करें, ये सेवेंथ सीपीसी फिफ्थ का है, इनिशियल पे उनतीस दो सौ है, मेडिकल स्टैंडर्ड ए टू का है, एज आपका सबका अठारह से छत्तीस ही है, और पोस्ट वाइज की बात करें तो इकतीस सौ चौवालीस। नेक्स्ट अगर हम यहाँ बात करें junior junior account assistant cum typist की बात करें तो इनिशियल पे उनतीस पाँच सौ है, मेडिकल स्टैंडर्ड एट सी टू का है, ठीक है, और पोस्ट की बात करें पंद्रह सौ सात है। इसी प्रकार सीनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट की बात करें तो यहाँ पर इनिशियल पे उनतीस हज़ार दो सौ है इसका भी, और मेडिकल स्टैंडर्ड भी सी टू का है, और पोस्ट अगर बात करें तो आप यहाँ देख पाएंगे सात सौ बत्तीस है। अगर हम जो हमारे ग्रेजुएशन लेवल पर टोटल पोस्ट हैं तो आप यहाँ पर देख पाएंगे कि आठ हजार एक सौ तेरह पोस्ट हैं ग्रेजुएशन लेवल पे, ठीक है भाई। आइए इतना जान गए हैं तो आप सुनिएगा, देखो नीचे यहाँ पर मैंने कहा है ना आपको कि अठारह से छत्तीस है, लेकिन देखो एक बहुत प्यारी सी लाइन लिखी हुई है नीचे, क्या लिखा हुआ है देखो यहाँ पर कहा है upper age limit include the relaxation of three year age beyond the prescribed age limit as one one time measurement due to due to COVID nineteen, यानी आपको जो है तीन साल का जो हमें नोटिफिकेशन में जो छत्तीस साल तक का जो एज लिमिट है उसमें आप तीन साल और ऐड कर लेंगे, बिकॉज जो कोविड टाइम पीरियड था उस दौरान आपका रेलवे की तरफ से कोई वैकेंसी जारी नहीं हुई थी, है ना, घर से बाहर तक नहीं निकले तो वैकेंसी कहाँ रेलवे ने जारी की थी ना। तो तीन साल का जो आपको रिलैक्सेशन और मिल रहा है, ठीक है। तो अठारह से उनतालीस साल तक के साथी फॉर्म भर सकते हैं। हाँ, एक बात ध्यान रखेंगे कि जैसे जनरल में आपका एज रिलैक्सेशन अलग मिलता है, वो अपना अलग है, है ना। तो आइएगा नेक्स्ट जनरल की बात करें, एससी की, एससी की बात करें, ओबीसी को जो भी आपका मिलता है, जनरल ओबीसी को तीन साल का मिलता है और एससी एसटी को आपको पाँच साल का मिलता है एज पर नोटिफिकेशन, जैसा नोटिफिकेशन में दिया गया होगा, ठीक है। आइए अब यहाँ पर देखिएगा नेक्स्ट हमसे क्या है, इंपॉर्टेंट डेट ऑफ सेंटर, ये नंबर दे रखा है, अंडर ग्रेजुएट पोस्ट, यानी जो आपके ट्वेल्थ की जो वैकेंसी होती है उसके लिए आपका यहाँ पर अलग से दिया गया है कि अगर आप ट्वेल्थ पास हैं और एनटीपीसी में अपना सपना साकार करना चाहते हैं तो आपको फॉर्म कब से भरना होगा। यहाँ लिखा हुआ है ओपनिंग डेट ऑफ एप्लीकेशन इक्कीस, कितना, इक्कीस नौ दो हजार चौबीस, इक्कीस नौ दो हजार चौबीस। Closing date of submission of application बीस अक्टूबर दो हजार चौबीस, ये दिया गया है, ठीक है। यानी लगभग लगभग क्या पूरा एक महीना तक आपका फॉर्म भरा जाएगा। शुरुआत होगी इक्कीस इक्कीस सितंबर से और बीस अक्टूबर तक आप भर पाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट अगर बात करते हैं सर नेम ऑफ पोस्ट की, यानी कौन कौन सी पोस्ट है, तो यहाँ पर आप देख पाएंगे बहुत सुंदर तरीके से कि commission cum ticket clerk, account clerk cum typist, junior clerk cum typist और ट्रेन क्लर्क, ठीक है। यहाँ आपको पे स्केल दिखाई दे रहा है, यहाँ आपको इनिशियल इनिशियल पे दिया गया है। जैसे कॉमर्शियल कम टाइपिस्ट का जो पे स्केल है इक्कीस हज़ार सात सौ है, अकाउंट क्लर्क कम टाइपिस्ट का है उनतीस हज़ार नौ सौ, जूनियर क्लर्क टाइपिस्ट का है उन्नीस हज़ार नौ सौ और ट्रेन क्लर्क का है उन्नीस हज़ार नौ सौ, ठीक। आइए मेडिकल स्टैंडर्ड आप देखें B two, C two, C two और ए थ्री। नेक्स्ट अगर बात करें एज क्राइटेरिया, वो सबके लिए सेम ही है, है ना। ट्वेल्थ क्लास वाली जो पोस्ट है उनके लिए जो एज लिमिट है वो आपका अठारह से तैंतीस है, तीन साल और ऐड कर लेंगे तो अठारह से छत्तीस हो जाएगा और आपका एस सी एस टी का जो एज रिलैक्सेशन है वो आपको अलग से दिया जाएगा, ठीक है। ऐसे समझिएगा तो आप बड़े आराम से भर सकते हैं, है ना, तीन साल की छूट मिल रही है आपको। तो अब देखिएगा बात करें सर पोस्ट की, यानी अगर हम बात करें कॉमर्शियल कम टिकट कलेक्टर की, टिकट क्लर्क की, तो यहाँ पर टोटल वैकेंसी देखिएगा आरआरबी की तरफ से पहले 2022 है ना, 2022 दे रखी है किसमें, कॉमर्शियल कम टिकट क्लर्क के लिए। अकाउंट क्लर्क कम टाइपिस्ट के लिए वैकेंसी दे रखी है तीन सौ इकसठ। फिर अगर आप, आप देखेंगे तीसरे नंबर पर junior junior clerk cum typist की वैकेंसी दे रखी है नौ सौ नब्बे। लास्ट में ट्रेन क्लर्क के लिए दे रखे हैं बहत्तर। टोटल वैकेंसी की बात करें तो यहाँ पर जो ट्वेल्थ लेवल की जो पोस्ट हैं उनके लिए तीन हज़ार चार सौ पैंतालीस वैकेंसी है, ठीक है। आइए वैकेंसीज को लेकर चिंता मत करना, बस अपनी तैयारी करना, क्योंकि देखिए एक बात मैं आपको अभी बताने वाला हूँ, चीज़ों को बहुत बेहतर तरीके से समझना, लास्ट में आपको बहुत बेहतर जानकारी देने वाला हूँ आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, है ना। जो साथी एग्जाम फॉर्म भर चुके हैं रेलवे के और भी या इस फॉर्म को भरेंगे, वो थोड़ा सा अलर्ट मूड पे रहना, क्योंकि मैं आपको एक बात जो बताऊंगा वो पहले मैं आपको ना नोटिफिकेशन फिनिश करूंगा, उसके बाद मैं आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। देखिए यहाँ पर वही कहा है कि तीन साल का आपको एज लिमिट दिया, मतलब एज में छूट मिलेगा, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम आगे बा, बात करें इस नोटिफिकेशन में, तो मेडिकल स्टैंडर्ड वो जो मैंने आपको बता ही दिया है, ठीक है। और जैसा कि आप सभी ये नोटिफिकेशन था, इसके अलावा भी अब ये बात आती है कि सर एनटीपीसी का फॉर्म भरते हैं तो किसी में तो सर आ, हमारा साइको टेस्ट होता है, ठीक है, किसी किसी में हमारा क्या होता है सर, क्योंकि क्लर्क वाली पोस्ट के लिए आपकी टाइपिंग टेस्ट होता है, ठीक। तो उसकी जानकारी भी मैं आपको देने वाला हूँ, बहुत ध्यान से सुनिएगा। उससे पहले मैं आपको बता देता हूँ, देखिए यहाँ पर आ, ये दिया गया है एग्जामिनेशन फीस। जब आप फॉर्म भरेंगे तो फॉर्म आपका ऑनलाइन मोड पे भरना है, है ना, ऑनलाइन फॉर्म आप भरेंगे। और यहाँ पर देखो सीरियल नंबर वन पे दे रखा है कि अगर आप देखो जनरल से जनरल से फॉर्म भर रहे हैं तो आपको फीस जो चार्ज होगी वो फाइव फाइव हंड्रेड होगी, ठीक है। एस सी और आप ये आपका रिफंडेबल होगी, यानी चार सौ रुपये, और यहाँ पर दिया गया है refundable during the deducting bank charge, यानी बैंक चार्ज को काटने के बाद आपको चार सौ रुपये आपको मिल जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम आगे बात करते हैं दूसरे नंबर पर आप देखेंगे एस सी एस टी का अगर व्यक्ति फॉर्म भरना चाहते हैं तो उनके लिए टू हंड्रेड टू फिफ्टी चार्ज लगेगा, और ये भी आपका क्या होगा, रिफंडेबल होगा, ठीक। चलिए तो आगे चर्चा करेंगे। देखिए नेक्स्ट नेक्स्ट अगर हम देखें यहाँ पर देखो यहाँ पर कैसे अप्लाई करना है, हाउ टू अप्लाई, तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि सबमिशन ऑन ऑनलाइन एप्लीकेशन, यानी ऑफिशियल वेबसाइट पे जाकर आप ऑनलाइन फॉर्म भर सकते हैं। ये आरआरबी की तरफ से वेबसाइट ऑफ आरआरबी है ना, ये सारी बहुत सारी आपको दिखाई दे रही होंगी आरआरबी की अलग अलग जोन की अलग अलग वेबसाइट, ठीक। चलिए तो नेक्स्ट यहाँ पर देखेंगे एलिजिबिलिटी क्या है, क्राइटेरिया क्या है, मैंने देखो अलग से आप सभी के लिए लेकर आया हूँ, बहुत ध्यान से समझिएगा। सबसे पहले ये बात देखिएगा, मैं यहाँ पर सर हम आप, हमने आपको बता दिया कि एनटीपीसी के फॉर्म जो भरे जाएंगे, आप दो फॉर्म भर सकते हैं, ग्रेजुएशन लेवल पर और ट्वेल्थ लेवल पर। जो व्यक्ति ग्रेजुएशन कंप्लीट नहीं हुई है वो ट्वेल्थ लेवल वाले भी फॉर्म अंडर ग्रेजुएट वाला पोस्ट को भर सकता है, ठीक है। यहाँ पर आप देखेंगे मेरे साथी, यहाँ पर आप क्या देखेंगे कि सर जब हम फॉर्म भर देंगे तो सबसे पहली पड़ाव होता है CBT one, computer based test सबसे पहले होगा। तो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट जो होगा, पहला जो स्टेज होगा मेरे साथी, यहाँ पर देखेगा जो सीबीटी वन होगा वो सभी के लिए कंपलसरी होगा। और मैं आपको बता दूं, जब आपका सीबीटी वन क्वालिफाई कर लोगे तो आपका सीबीटी टू होगा, लेकिन सीबीटी वन का जो फाइनल मेरिट होगी उसमें मार्क्स ऐड नहीं होगा। यानी लेकिन सर सीबीटी वन में जब हम एग्जाम देंगे तो कितने मिनट का होगा, 90 मिनट का होगा, 90 मिनट का एग्जाम होगा। नंबर ऑफ क्वेश्चन आप देखेंगे कि जनरल अवेयरनेस 40, मैथमेटिक्स के 30 और जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग यानी रीजनिंग आपकी 30 नंबर की आएगी। टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन आप ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा, 100। मेरे साथ ही बहुत ध्यान समझिएगा, आपको 90 मिनट मिलेंगे, 90 मिनट मिलेंगे और क्वेश्चन आपको करने हैं 100। और देखो बड़ी बात ये नहीं है कि सर देखो क्वेश्चन का लेवल जो है इतना टफ नहीं होता है, लेकिन होता क्या है मेरे साथी कि आपके जो क्वेश्चन होते हैं मिक्सअप होते हैं, मिक्स्ड होते हैं। Reasoning, maths, GK GS, GK GS, maths, reasoning, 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 maths, GK, मतलब कोई ये नहीं है कि आप एक सीक्वेंस हो जो कि एसएससी का होता है, ऐसा कुछ नहीं होता है। इसकी वजह से माइंड डाइवर्ट होता है, जिसकी वजह से आपको सवाल को, पेपर को जब तक आप अच्छे से मेहनत नहीं करेंगे, आज से आप पढ़ना नहीं स्टार्ट करेंगे, तब तक आपका Selection नहीं होगा, ठीक है साथियों। तो कंपटीशन कड़ा है, ठीक है। तो आपको मैंने बता दिया कि 90 मिनट में 100 क्वेश्चन आपको करने होते हैं। एक बात और आपको पता होनी चाहिए कि वन थर्ड की, एक बटा तीन की आपकी क्या होती है, नेगेटिव मार्किंग होती है, ठीक है। तो आप ये भी आप ध्यान रखेंगे, वन थर्ड की क्या होती है आपकी नेगेटिव मार्किंग होती है। एक क्वेश्चन करेंगे सही तो एक नंबर दिया जाएगा, लेकिन अगर आप तीन क्वेश्चन अगर गलत कर देते हैं तो आपका एक सही कट जाएगा, ठीक है। आइए अब चलते हैं, देखो जब आप सीबीटी वन क्वालिफाई कर लेंगे तो फिर आपका, क्योंकि सीबीटी वन आपके केवल क्वालिफाइंग नेचर का है, ठीक है, फिर आपका होगा सीबीटी टू। अब सीबीटी टू यानी स्टेज जो टू आएगी वो भी आपका कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा। और एक और बात मैं आपको बता दूं, जो आपका रेलवे का मैथ्स, रीजनिंग और जीके जीएस है एनटीपीसी का, वो स्टेज वन और स्टेज टू का दोनों का सेम है, बस डिफिकल्टी लेवल आपका बढ़ जाएगा, है ना। जैसे बात करें स्टेज वन में आपके थोड़ा सा जो भी क्वेश्चन आ रहे हैं उससे लेवल आपका थोड़ा सा स्टेज टू में बढ़ जाएगा, डिफिकल्टी बढ़ जाएगी, है ना।
सिलेबस ऑलमोस्ट सेम ही रहेगा। बात करें सर जो सीबीटी टू होगा, स्टेज टू होगा, उसमें हमको फिर से 90 मिनट दिए जाएंगे क्वेश्चंस को करने के लिए। नंबर ऑफ क्वेश्चन आप देख पाएंगे general awareness, GK GS, mathematics, reasoning और टोटल नंबर, ठीक है। बात करें सर जीके जीएस के जो क्वेश्चन होंगे वो 50 होंगे और मैथमेटिक्स के 35 क्वेश्चन होंगे, रीजनिंग के 35 क्वेश्चन होंगे। अगर इन सबको ऐड कर लिया जाए तो मेरे साथ ही 120 क्वेश्चन बनेंगे। आप कह देंगे कि सर जी हमको 90 मिनट दिए जाएंगे, 90 मिनट, और क्वेश्चन कितने हो गए, क्वेश्चन कितने हो गए तो आप कहेंगे 120 क्वेश्चन। तो देखिए यहाँ पर भी आप देखो कड़ा कंपटीशन होगा मेरे साथी, तो इसलिए आपको पढ़ना बहुत जरूरी है। कैसे पढ़ना है, कब पढ़ना है, क्या पढ़ना है, ये भी मैं आपको अभी बताने वाला हूँ, ठीक है। चलिए, जब आप सीबीटी टू क्वालिफाई कर लेंगे तो मेरे साथी कुछ पोस्ट ऐसी हैं जिनमें टाइपिंग की जरूरत है, कुछ पोस्ट ऐसी हैं जिनमें आपको जरूरत है किसकी, मेरे साथी साइको की, है ना। स्टेशन मास्टर हैं, बहुत सारी पोस्ट ऐसी होती हैं जहां पर आपको साइको की जरूरत होती है, तो साइको आपका होगा, ठीक है। फिर इसके बाद अगर हम बात करते हैं कि जैसे कोई क्लर्क की पोस्ट है तो आपका क्या होगा, टाइपिंग टेस्ट स्किल होगा, टाइपिंग टेस्ट होगा, ठीक। अब अगर हम बात करते हैं, देखो टेस्ट टाइपिंग के बाद बाद अगर हम बात करते हैं तो मेरे साथी यहाँ पर देख पाएंगे, बिल्कुल बहुत बारीकी से मैंने यहाँ पर लिख रखा है, जो 2019 में जो RRB एनटीपीसी की तरफ से जो नोटिफिकेशन आया था, अभी भी आपका जस्ट जारी होने वाला है, वहां पर बिल्कुल सेम ये देखो सीरियल नंबर दिखाई दे रहा है, नेम ऑफ पोस्ट दिखाई दे रही है, यहाँ पर आपको जो पे, सेवेंथ पे सीपीसी लेवल दिखाई दे रहा है, क्या कौन कौन सा आपको पे स्केल रहेगा। फिर यहाँ पर देखेंगे सीबीटी, सीबीटी वन स्टेज वन जो होगा उसमें यहाँ लिखा है कॉमन फॉर ऑल पोस्ट, ये सभी पोस्ट के लिए कॉमन है, यानी आपको इस दौर से सबसे पहले गुजरना होगा और यहीं पर सबसे ज्यादा कड़ा कंपटीशन होता है, ठीक। फिर इसके बाद जब आप सीबीटी टू देंगे तो मेरे साथ ही यहाँ पर देखेंगे common level level all post two, ठीक है। तो यहाँ पर थोड़ा सा क्राइटेरिया चेंज होता चला जाएगा। जैसे अगर हम बात करते हैं, देखो junior clerk cum typist, account clerk cum typist, है ना, और जूनियर टाइम कीपर और ट्रेनी ट्रेन्स क्लर्क, इन सब के लिए क्या common for all level two, ये लेवल लेवल टू की पोस्ट है, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर देखिएगा, ये आपकी लेवल थ्री की पोस्ट है, मैं यहाँ पर अंडरलाइन कर देता हूँ जिससे आप बहुत अच्छे से समझ पाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट ये हमारी separate for level four, separate for level four, ये ट्रैफिक असिस्टेंट की अलग से है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिएगा level for all five, level five की जो पोस्ट है वो यहाँ से यहाँ तक की है, ठीक है, ऐसे ये आपकी लेवल फाइव की है। गुड्स गार्ड हो गया, senior commercial cum ticket clerk हो गया, जूनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट हो गया, जूनियर असिस्टेंट कम टाइपिस्ट हो गया, सीनियर टाइम कीपर हो गया। नेक्स्ट अगर हम बात करें लेवल Common for all level post six की। तो यहाँ पर आप देखेंगे दो पोस्ट आप दिखाई दे रहे होंगे सीरियल नंबर 12 और 13 पे, commercial apprentice and station master, ठीक है, इनके लिए आपका एक पेपर होगा। अब किसके लिए क्या क्या रहेगा आगे देखेंगे। स्किल टेस्ट रिक्वायरमेंट, तो जो लेवल टू में जो पोस्ट है उनके लिए टाइपिंग टेस्ट चाहिएगा, ठीक है। जो लेवल थ्री है उसके लिए आपको यहाँ पर कुछ नहीं देना है, ठीक है, ना आपको टाइपिंग देना है ना ही आपको, ठीक है। नेक्स्ट बात करें सेपरेट फॉर लेवल फोर के लिए computer based test, computer based test और होगा आपका किसके लिए, लेवल फोर के लिए, ट्रैफिक असिस्टेंट के लिए, ठीक। नेक्स्ट अगर हम बात करें, देखो टाइपिंग टाइपिंग टेस्ट जो लेवल ऑल लेवल फाइव, जो फाइव लेवल की जो पोस्ट है उनके लिए आपका क्या होगा, टाइपिंग टेस्ट होगा, ठीक है। और बस यही हमने आपको बता दिया है, यो ये पूरा मैंने इन्फॉर्मेशन आपको बता दिया है कि कौन से कौन से पोस्ट के लिए क्या क्या टाइपिंग होगा, किस किस में साइको होगा। तो वीडियो आपको मैं समझता हूँ बिल्कुल बहुत बेहतरीन तरीके से मैंने आपको एनालाइज करके बता दिया है कि जो इस बार जो आपकी ग्यारह हज़ार पाँच सौ अट्ठावन जो पोस्ट हैं उनमें आपके जो कौन कौन से पोस्ट के लिए क्या क्या वैकेंसी है, कितना कितना नोटिफिकेशन है, ये पूरा मैंने आपको डिटेल में आपको यहाँ पर बता दिया है, ठीक है। इसके अलावा आप आप चाहते हैं कि सर हमें तैयारी करनी है बहुत बेहतर तरीके से, तो उसके लिए आप जो है हमारे साथ जुड़कर अपनी तैयारी बूस्टअप कर सकते हैं result guru के साथ। आप सबसे पहले एक काम करेंगे कि रिजल्ट अपने मोबाइल से प्ले स्टोर पर result guru टाइप करेंगे तो हमारा ये जो लोगो आपको दिखाई दे रहा होगा, यहाँ पर ये लोगो आपको दिखाई दे रहा होगा, इस तरीके का एक एप्लीकेशन डाउनलोड करने के बाद मोबाइल नंबर ईमेल आईडी से लॉगिन करेंगे तो वहाँ पर आपको बहुत सारे क्विजेज मिल जाएंगे फ्री ऑफ कॉस्ट, और आपको लेस मात्र बहुत कम अफोर्डेबल प्राइस पर आपको पूरा बैच आपको दिया जा रहा है। आप कहें कि सर हम एनटीपीसी के अलावा रेलवे टारगेट हमारा रेलवे मिशन रेलवे के तहत हम तैयारी कर रहे हैं, तो आप यहाँ पर जैसे ही आप रेलवे के रेलवे एग्जाम पर क्लिक करेंगे तो हमारे ये जो कोर्सेज हैं आपको दिखाई दे जाएंगे। आप रेलवे में टेक्नीशियन की तैयारी कर रहे हो, एएलपी की तैयारी कर रहे हो, आरपीएफ कांस्टेबल एसआई की तैयारी कर रहे हो, या फिर इसके अलावा अगर आप तैयारी कर रहे हैं रेलवे में एनटीपीसी की, तो मेरे साथी या ग्रुप डी की, तो आपको यहाँ पर कोई से भी एक बैच के साथ जुड़कर अपनी तैयारी को बहुत बेहतर कर सकते हैं, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको बहुत बेहतर समझ में आई होगी। हाँ, एक बात मैं आपको बताने वाला था लास्ट में कि देखिए आपकी वैकेंसी अभी के लिए इतनी है और बहुत जल्द, जैसा कि आपने देखा होगा टेक्नीशियन में बढ़ी थी, एएलपी में बढ़ी थी, तो ये भी वैकेंसी आपकी बढ़ने ही बढ़ हंड्रेड परसेंट श्योर है कि ये वैकेंसी आपकी बढ़ेगी, ठीक है। हाँ, एक सबसे महत्वपूर्ण सूचना यह है कि आप ये ना सोचें कि रेलवे डिले कर रहा है एग्जाम को लेकर। जिस दिन मेरे साथियों एएलपी के एग्जामिनेशन की डेट, एग्जाम डेट आ जाएगी, ये समझ लीजिए जैसे रेलवे ने एक एग्जाम कराना शुरू कर दिया तो उसके बाद आप देखेंगे फिर लगातार रेलवे अपने एग्जाम कराता चला जाएगा। तो इसलिए आपको आज से ही अपनी तैयारी को अच्छे से करना शुरू कर देना है और हमारे साथ जुड़कर अगर आप चाहते हैं तो यूट्यूब पर भी चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि आपको हम आपको शॉर्ट वीडियो के माध्यम से भी आपको बहुत बेहतर तरीके से आपको पढ़ा रहा है, मैराथन भी करा रहा है, पेपर भी आपके एनटीपीसी के करा दिए गए हैं, जाकर आप प्ले लिस्ट में जाकर चेक कर सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे प्यारी सी वीडियो में। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।